नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त मनीष जाट और आप देख रहे हैं agritech master यूट्यूब चैनल। किसान भाई, जैसे कि आप सभी की डिमांड थी कि हमारे लिए जंगीर का जो लेटेस्ट मॉडल 2023 के अंदर आया है अभी, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी दे, तो उसी क्रम में मैं आया हूँ रायसिंह नगर, जो कि राजस्थान के अंदर स्थित है। जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं jangeer मल्टीक्रॉप थ्रेशर, जो कि विजयनगर रोड रायसिंह नगर में स्थित है और किसान भाई के लिए बेहतरीन से बेहतरीन मशीनें लेकर आती रहती है। उसी क्रम में आज हम ये जो लेटेस्ट मॉडल है 2023 का, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। क्या जानकारी देंगे वो आपको बताएंगे कि ये कौन-कौन सी फसल निकालेगा, इसको आप ऑपरेट किस प्रकार करेंगे, कितने एचपी ट्रैक्टर से चलेगी, इस पे क्या आपको सब्सिडी मिलेगी, आपको लोन सुविधा मिलेगी और किस प्रकार मिलेगी, आप यहाँ पर विजिट किस प्रकार कर सकते हो, घर बैठे आपको ये मशीन किस प्रकार मिलेगी। और जो लेटेस्ट, जो कि किसानों की सबसे पहली पसंद की कंपनी बन चुकी है jangeer मल्टीक्रॉप थ्रेशर, इसके अंदर जो लेटेस्ट फीचर्स कंपनी ने लॉन्च किए उन सभी फीचर्स के बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे जो आपको बखूबी पसंद आएंगे। तो इस कमाल के वीडियो में अंत तक बने रहे और जो दोस्त हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए वो चैनल को लाल बटन दबाकर फ्री में सब्सक्राइब करें। किसान भाई, मैं सभी को बताना चाहता हूं कि jangeer मल्टीक्रॉप थ्रेशर का यूट्यूब चैनल भी है, आप वहां पर विजिट करके सभी प्रकार के इक्विपमेंट देख सकते हैं और उनसे संपर्क कर सकते हैं। तो किसान भाई, इस मल्टीक्रॉप थ्रेशर के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। अगर इसकी ये सबसे पहले बात करें कि ये मॉडल कौन सा है, तो किसान भाई आपको बताते हैं कि उनचास सौ मॉडल है। और तो अब आपको बताते हैं कि फसल कौन कौन सी निकालता है। भारत के अंदर जितने भी प्रकार की फसल पाई जाती है, केवल मूंगफली और चावल को छोड़कर ये सभी प्रकार की फसल निकाल देगा। अब बात आती है कि किसान भाइयों के पास कितने एचपी का ट्रैक्टर होना चाहिए तब ये मल्टीक्रॉप थ्रेशर चलेगा। तो किसान भाइयों, ये जो थ्रेसर आप देख पा रहे हैं ये ट्रैक्टर लोड फ्री है, यानी मात्र 35 एचपी के ट्रैक्टर से भी ये मशीन चलेगी। अब आपको बताते हैं कि गीला माल कितने परसेंट निकालेगा, क्योंकि हमारे जो अधिकतर सोयाबीन की फसल निकालते हैं एमपी रतलाम का जो एरिया है, वहाँ से मेरे को बहुत सारे कॉल आते हैं कि सर गीली फसल कितने परसेंट निकालता है। किसान भाई आपको बता दूं कि गीली फसल में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती है, बस थोड़ी सी आपको ऑपरेट करने की ज़रूरत पड़ती है, वो भी मैं आपको इस मशीन के अंदर जानकारी दूंगा कि किस प्रकार आप ऑपरेट करोगे। अगर इसके गीली फसल की बात करें तो 40 से 50 परसेंट अगर आपके फसल में नमी है वो सभी प्रकार की फसल ये निकाल देगा। किसान भाई सबसे पहले इसके एलिवेटर की बात करते हैं। किसान भाई ये जो एलिवेटर है इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी है, जो इसकी आपने अदर मशीनें देखी होगी, और इसके अंदर कटोरियाँ लगी हुई है जिससे कि दाना फोड़ने जैसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और कितना एडजस्टेबल है वो मैं आपको बता, अगर आप अपना अनाज सीधा ट्रॉली के अंदर लेना चाहते हो तो इसके माध्यम से ले सकते हो। देखिए किसान भाई कितना एडजस्टेबल है, इसे आप अपनी इच्छा अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हो। और किसान भाई सबसे महत्वपूर्ण, आपने भी देखा होगा कि मशीनों के अंदर कलर किस प्रकार आते हैं, लेकिन इस मशीन के बारे में मैं आपको कलर के बारे में जानकारी देना चाहता हूं। जैसे कि इसके अंदर इतनी फिनिशिंग है, वही तो बोलते हैं कि क्वालिटी, किसानों की फर्स्ट चॉइस यानी क्वालिटी। जैसे कि किसान भाई आप मैं देख पा रहा हूँ, मैं यहाँ पर हाथ लगा रहा हूँ, जैसे कि मोबाइल की स्क्रीन पे हाथ चल रहा है, उस प्रकार से सबसे बेहतरीन जो ट्रैक्टर के अंदर ओरिजिनल कलर होता है वो इसके अंदर यूज हुआ है। और जैसे ही किसान भाई इसके अगली तरफ आते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसकी डिज़ाइन देखिए किसान भाई, ऐसा नहीं कि आप फसल निकाल कर समाप्त करते हो, अपनी मशीन को बंद करते हो तो इसके अंदर अनाज बच जाएगा या अनाज धीरे जाएगा, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये एकदम से आपके एलिवेटर में जाएगा। और जैसे ही आप ये फैन देख पा रहे हो, सबसे पहले आपको जानकारी देते हैं कि ये मशीन चार फैन के अंदर आएगी और किस प्रकार से कौन सा फैन काम करता है वो भी मैं आपको जानकारी दूंगा। किस प्रकार आपको अपने फैन के आरपीएम ज़्यादा करने हैं, कम करने हैं, ड्रम के आरपीएम ज़्यादा करने हैं, कम करने हैं, डोली के आरपीएम कम करने हैं, ज़्यादा संपूर्ण जानकारी, गीला माल किस प्रकार निकालोगे, यानी संपूर्ण जानकारी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं किसान भाइयों, मशीन लेना एक अलग बात है, उसे ऑपरेट करना एक अलग बात है, वो आप सभी जानते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दिशा निर्देश लगे हुए हैं जो कि किसान भाई को ऑपरेट करने के अंदर आसानी रहे। जैसे कि आप ये 10 पॉइंट देख पा रहे हो, आप इसे पढ़ सकते हैं। और जैसे इसकी सावधानी किस प्रकार रखनी है, किस प्रकार समय समय पर ग्रीस करना है, वो संपूर्ण जानकारी। जैसा कि ये ये किस काम में आता है पेन, आपका अनाज इधर से आएगा, जो भी फसल आएगी उसके अंदर अगर हल्का फुल्का कचरा भी आता है, ये फैन हवा नहीं खींचता, ये उस तरफ हवा फेंकता है, जिससे कि आपके अगर कुछ दाना वाने के अंदर कचरा आ रहा है तो उस तरफ चला जाएगा। इसकी हवा भी कम ज़्यादा कर सकते हो। आपको बता दूं कि बारीक फसल में हवा कम रहती है और जैसे चने इनकी फसल गेहूं निकालते हवा ज़्यादा रहती है, तो आप इसे अपनी इच्छा अनुसार ऑपरेट कर सकते हैं। और जैसे ही इसके अगली तरफ आते हैं, लेटेस्ट फीचर, ये वाला जो आप फीचर्स देख पा रहे हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ध्यान से देखिए कि ये पर्दे वाला देखिए अप डाउन हो रहा है, तो ये वाला फीचर्स अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, जो आप अपनी फसल निकालोगे तो सफाई के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। और जैसे ही इसके अगली तरफ आते हैं तो ये आपके अप डाउन जो थ्रेसर के जाल के ऊपर जो प्लेट रहती है हवा की, उसे आप अपनी इच्छा अनुसार थ्रेसर प्लेट को अप यानी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए कि खिड़की दी हुई है, जिससे कि आप अपने चालने पर देख सकते हो कि किस प्रकार से फसल आ रही है, किस प्रकार अनाज निकल रहा है, वो आराम से देख सकते हो। और ये एक और आपको फीचर्स मिलता है प्लेट का अप डाउन का। और ये लेट ये भी नया फीचर्स बहुत सारे काम आते हैं। कुछ किसान भाई ग्रेडिंग की मशीन अलग से लेते हैं पचास साठ हज़ार रुपये खर्च करके, लेकिन इसके अंदर ये फीचर्स दिया हुआ है जिससे कि इससे आप अपने अनाज की सफाई कर सकते हो। और किसान भाइयों, सबसे महत्वपूर्ण जो किसान भाइयों के चलाने के अंदर यूज आएगा थ्रेसर की, जैसे किसान भाई आप जानते हैं कि पहले यहाँ पर बोल्ट वाला सिस्टम था, नट बोल्ट का, जिससे कि क्या है थ्रेसर के जब ड्रम के आरपीएम चेंज करते तो बहुत सारा समय लगता था, लेकिन इस हैंडल के माध्यम से कुछ ही सेकंडों के अंदर आप अपने जो बेल्ट है उसकी एक पुल्ली पे दूसरी पुल्ली पे चढ़ाने में बहुत ही आसानी रहेगी। और किसान भाई अब आपको बताते हैं कि आरपीएम किस प्रकार चेंज करोगे, क्योंकि आपको मैं संपूर्ण जानकारी दूंगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं नीचे वाली पुली अभी जो बेल्ट लगी हुई है, तीन तीन बेल्टों के अंदर दो पुलियां दी हुई है। अभी जो फिलहाल लगी हुई है बड़ी पुली पे लगी हुई है, जिससे कि इस मशीन की आरपीएम ज़्यादा है। अगर आपको आरपीएम कम करना है तो सेकंड वाली पुली पे आप ले सकते हो। आरपीएम चेंज से क्या फ़ायदा होगा, जब आप बारीक फसल निकालोगे तो आपको ड्रम के आरपीएम कम रखने हैं। अगर आपके पास गीला माल है, गीला माल निकाल रहे हो तो ड्रम के आरपीएम आपको ज़्यादा रखने हैं, जिससे कि कटाई प्रॉपर अच्छी रहेगी।
और आपकी जो पीछे डोली रहेगी इसकी आरपीएम कम करना, जिससे कि गीला माल हल्का सा कम जाएगा और ड्रम का जो अपनी स्पीड रहेगी वो ज़्यादा रहेगी, अच्छी तरीके से कटिंग होगी, बिल्कुल बारीक आ जाएगी, जिससे कि आपकी फसल में कोई भी कचरा नहीं आएगा। और सबसे महत्वपूर्ण, गीला माल निकालोगे तो आपको यह सावधानी भी रखनी है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये जो चालना लगा हुआ है, इसको गति को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर गीला माल निकाल रहे हो तो स्पीड ज़्यादा रहनी चाहिए, जिससे कि वो प्रॉपर माल जो आपकी फसल रहेगी वो चालने पर बिखर जाएगी, जिससे कि ड्रम जाल अपना जो चालना रहेगा वो चौक होने जैसे किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सबसे और मेन महत्वपूर्ण जानकारी, इसकी डोली, इसकी डोली की हाइट देखिए किसान भाइयों आप, ना तो ज़्यादा है और ना ही कम है, जिससे कि किसान भाइयों को काम करने के लिए आसानी रहेगी। आप जब भी अपनी फसल डालोगे तो ये हाइट ज़्यादा होगी तो आपके दर्द नहीं होगा, जैसे कंधे दुखना, ये आराम से ऑपरेट इजीली कर सकते हो। आप अपनी जब भी बाजरे की फसल निकालते हो बाजरे की, तो उसे जेले के माध्यम से भी आराम से इसके अंदर डाल सकते हो, जैसा कि आप वीडियो क्लिप देख पा रहे हो। और सबसे बेहतरीन क्वालिटी, जैसे कि आप ये अपने रोलर देख रहे हो जो आपके माल को अंदर लेके जाएंगे, इसमें अभी ये पाइप वाला सिस्टम, अगर आपकी डिमांड है कि चेन वाला सिस्टम चाहिए तो चेन वाला भी आपको मिल जाएगा। लेकिन इससे प्रॉफिट क्या होता है, ये अंदर आप जो देख पा रहे हो, इससे क्या है कि मेंटेनेंस नहीं आता है, कितना भी गीला माल हो उसे अंदर प्रॉपर तरीके से लेकर जाता है। चेन वाले के अंदर कभी-कभी कुछ किसान भाई बोलते हैं कि दिक्कत आती है, लेकिन अगर आपकी डिमांड है तो आपको चेन वाला भी मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं, जब गीला माल निकालते हो आपको लगता है कि आपका ड्रम चोक हो रहा है, तो इस एक हैंडल के माध्यम से आपकी जो भी फसल चौक होगा वो इसके माध्यम से वापस डोली के अंदर चला जाएगा और डोली से वापस ड्रम के अंदर चला जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी जो आपको बेहद ही कम मशीनों के अंदर देखने को मिलेगी, मैं तो पहली बार देख रहा हूँ ये फीचर्स, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये प्लेट वाला, इसके अंदर ग्यारह ब्लेड एक्स्ट्रा लगी हुई है। अगर आप गीला माल निकालते हो, आप चाहते हैं कि ब्लेड ज़्यादा करनी है तो इसको लगा सकते हो। अगर आपको इसको निकालना है तो इसको ये दो नट के माध्यम से भी निकाल सकते हो और यहाँ पर दूसरी प्लेट लगा सकते हो बिना ब्लेड वाले। इस प्लेट के अंदर आपको ग्यारह ब्लेड मिले। अगर इसकी ड्रम साइज की बात करें तो आपको अड़चास इंची का इसका ड्रम साइज मिलेगा। अगर इसकी ब्लेड की बात करें तो एक सौ तैंतालीस ब्लेड इसके अंदर है और जो प्लेट देख पा रहे हो ग्यारह ब्लेड उसके अंदर है, यानी आप एक सौ तैंतालीस यानी ग्यारह एक सौ चौवन ब्लेड भी कर सकते हो, एक सौ तैंतालीस ब्लेड भी। क्योंकि किसान भाई कभी कभी क्या होता है कि किसान भाई जब बारीक फसल निकालते हैं, धनिया वनिया हो गए अपना, उसमें ब्लेड कम करते हैं, तो उनके लिए सबसे फ़ायदेमंद होने वाली है कि उस प्लेट को निकाल दो। और किसान भाई अगर आपके मजदूर लेबर जो भी काम करती है, जब इसके अंदर फसल में इसके जो डोली के अंदर माल ज़्यादा डाल देते हैं, आपको लगता है कि ट्रैक्टर पर लोड पड़ रहा है, तो इस हैंडल के माध्यम से इस डोली को रोक सकते हो। आपको दोनों तरफ हैंडल मिलेंगे। अगर आप उस तरफ से माल डालते हो ट्रैक्टर पे लोड पड़ता है तो इस तरफ आने की ज़रूरत नहीं है, इस हैंडल के माध्यम से ऊपर नीचे कर सकते हो।
और किसान भाई, ये जो आप बेल्ट और पुलियाँ देख पा रहे हो किसान भाई, ये आपके डोली की जो पीछे की आरपीएम रहेंगे, डोली की स्पीड को कम ज़्यादा करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। और किसान भाई, मैंने पहले वीडियो में बोला था कि ट्रैक्टर लोड फ्री थ्रेसर, यानी कि उसका महत्वपूर्ण है, जैसा कि आप ये व्हील देख पा रहे हो, इस मशीन में आपको तीन व्हील मिलेंगे और तीनों व्हील हैवी है, एक समान के है, जिससे कि उनका वेट तीनों का व्हीलों का एक समान है, जिससे कि ट्रैक्टर पर बैलेंस बना रहेगा, मशीन पे बैलेंस बना रहेगा, ट्रैक्टर पे लोड नहीं पड़ेगा। उस तरीके से इस मशीन में हैवी व्हील दिए हुए हैं। और आपको जो, जैसा कि आप ध्यान से देखिए, थ्रेसर का जो जाल लगा हुआ है उसको पर्दे लगे हुए हैं नीचे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये ये हैंडल जो आप देख पा रहे हैं तीन, तो उसके प्लेट है, जैसे कि ये अपनी जाल हो गई, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अगर आपको चालने पे माल कम गिराना है तो इस हैंडल के माध्यम से जो ये तीन प्लेट आएंगे, तीन हैंडल इस तरफ है, तीन हैंडल उस तरफ है, तो इसको आप इस तरह से चिपका सकते हो। तो थ्रेसर का गैप कम होगा, जिससे कि माल कम गिरेगा। अगर आपको चालने पर माल ज़्यादा गिराना है तो प्लेटों को नीचे कर दो, जिससे कि ज़्यादा माल नीचे गिरेगा। ये मैंने आपको इसके बारे में जानकारी दे दी। और जैसा ही आप ये ऊपर जब भी जाल चेंज करते हो, पहले क्या है कि नट बोल्ट आते थे जिनसे कि बहुत ज़्यादा समय लगता था किसान भाइयों, लेकिन इस बार इसमें दोनों तरफ हैंडल दिए हुए हैं, जिनसे कुछ ही सेकंडों के अंदर आप इस ड्रम को खोल सकते हो। और किसान भाई, कुछ किसान भाई कमेंट करते हैं कि दाना फोड़ने जैसी दिक्कत आती है। किसान भाई, दाने फोड़ने की दिक्कत इस मशीन में नहीं आती है, उसे ऑपरेट करना आना चाहिए। वो कैसे मैं बताता हूँ। जैसे कि आपकी ये जाल हो गई, ये ब्लेडें हो गई, अगर आप चने की फसल निकाल रहे हो, जाल ब्लेड का गैप अपना की कम है तो ब्लेड अपने अनाज से टकराएगी, चने से तो दाना फूटेगा। अगर जाल को नीचा कर दे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसी क्रम में यहाँ पर ये नट बोल्ट दिए हुए हैं, इसके माध्यम से आप अपने जो रोमन कटर रहता है उसको, उसका गैप रहता है उसको कम और ज़्यादा कर सकते हो किसान भाई। और जैसा कि आप जैसे अगली तरफ आते हैं तो आपको यहाँ पर ये तीन फैन मिलते हैं। एक फैन यहाँ पर इसकी अपने जो भी पसंद निकालोगे उसकी सफाई के लिए काम में आएंगे। ये तीनों पेन जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अगर आपका जो भी भूसा निकलता है उसको नज़दीक गिराना है तो इसका कम कर दो, अगर दूर गिराना है तो इसको पूरा खोल दो, यानी कि आपको ऑपरेट करना बहुत ही ईजी है। और जैसा कि आप ये पाइप देख पा रहे हैं, इस बार इस पाइप की साइज़ बढ़ा दी है, जिससे कि क्या है कि आपके जो भी अनाज रहेगा, अगर डूले वूले के साथ दाना भी आता है तो वो क्या है कि एक आराम से जाएगा। अगर ज़्यादा फसल निकालते हो, ज़्यादा आता है तो वो भी एक प्रॉपर तरीके से चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और जैसा कि आप ये देख पा रहे हो, जब वो ऊपर वाला जो चालना रहता है अपना, उसके साथ डूलनी आती है, उसके अंदर हल्का फुल्का दाना भी आता है, तो इसके माध्यम से इसे आप अपनी इच्छा अनुसार एडजस्ट भी कर सकते हो। और ये सेकंड वाला जो नीचे से आएगा उसका ये इसके अंदर आ जाएगा, पीछे डोली के अंदर चला जाएगा और फिर ड्रम के अंदर चला जाएगा। ये वाला सिस्टम जब आप मशीन बंद करते हो तो इसको पूरी तरीके से साफ कर सकते हो। और सबसे महत्वपूर्ण जो इस बार बदलाव हुआ है, देखिए ये फोल्ड वाला सिस्टम दे दिया, जिससे कि आपका आपकी जो ये आगे वाली जाली लगी हुई है इसको दो नट के माध्यम से बहुत ही ईजिली आप इसे खोल सकते हो और बंद कर सकते हो। और किसान भाइयों देखिए कि ये वाला फैन है जो आपकी हवा को उठाएगा। अगर आपके अनाज में हल्का फुल्का कचरा आ रहा है तो इसकी हवा आप, आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जिससे कि ये बिल्कुल प्रॉपर ग्रेडिंग आपकी फसल को कर देगा।
और किसान भाई सबसे महत्वपूर्ण जानकारी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर गेयर के नीचे पूरा इसको कवर किया हुआ है बिल्कुल चद्दर से, जिसके जिससे आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर आपकी फसल के साथ हल्का फुल्का कचरा आ रहा है, मिट्टी आ रही है, तो वो गेयर पे गिरे नहीं, गिरेगी नहीं, आपका गियर बॉक्स ख़राब नहीं होगा। और जैसे इस मशीन की अगली तरफ आते हैं तो आपको यहाँ पर तीन बेल्ट देखने को मिलती है, दो के अंदर तीन पुलियाँ देखने को मिलती है। ये पुलियाँ आपकी जो फैन रहेगा उस मशीन के, केवल फैन के आरपीएम चेंज होंगे, ना कि मशीन के, केवल फैन के। अगर सबसे आगे वाली पुल्ली पे करोगे तो आरपीएम ज़्यादा, बीच वाले पे मीडियम, अगर सबसे पीछे वाली पुल्ली पे करोगे तो उसके जो अपने फैन रहेंगे उसके आरपीएम कम हो जाएंगे। ये हुक के अपने ट्रैक्टर के माध्यम से भी आप इसे एडजस्ट कर सकते हो कि किस प्रकार करना चाहते हो। किसान भाई, मैंने इस मशीन के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे दी। अब आपको बताते हैं कि इस मशीन पे आपको सब्सिडी किस प्रकार मिलेगी, इस मशीन पे आपको लोन किस प्रकार मिलेगा। किसान भाई, अगर इस मशीन की बात की जाए तो काफ़ी स्टेटों में इस मशीन पे सब्सिडी मिल रही है और लोन सुविधा पर भी, फाइनेंस पर भी ये मशीन मिल रही है। उसके लिए जो आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं उनसे आपको संपर्क करना है कि हमें किस प्रकार मिलेगी। किसान भाई, मैं ये नहीं कहता कि आपको दो लाख फाइनेंस पे मिलेगी या तीन लाख पे, आपके सिविल स्कोर पर डिपेंड करेगा, जो आप अपने नज़दीकी बैंक में विजिट करके उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। और ये मशीन आपको रायसिंह नगर, विजयनगर नॉर्थ स्थित है jangeer मल्टीक्रॉप थ्रेशर, जो कि किसानों की पहली पसंद है, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं तो और भी डीपली जानकारी ले सकते हैं। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि इस मशीन के बारे में बहुत जल्द किसान भाई के साथ खेत पे जाके लाइव रिजल्ट आपको दिखाया जाएगा। गीले में किस प्रकार रिजल्ट है, बारीक फसल में किस प्रकार रिजल्ट है और सूखे फसल में किस प्रकार रिजल्ट है। तो किसान भाई सब्सक्राइब कर ले चैनल को। फिर मिलते हैं एक और ऐसे शानदार और कमाल के वीडियो में। तब तक जय जवान जय किसान।